VSI CA में रैंक लाने या स्टूडेंट्स को पास कराने में ही क्यों बिलीव करता है, ये इसके कुछ सर्टेन रीजंस है जो मैं आपसे आज डिस्कस करूंगा। हालांकि हमारा जैसा रिजल्ट आ रहा है उस रिजल्ट को देख के बहुत सारे लोग ये हमारे पे कमेंट भी करते हैं कि साहब सीए VSI वाले सीए में रटवा देते हैं और रटवाने से स्टूडेंट का आईक्यू डेवलप नहीं हो पाता, वो प्रैक्टिकल लाइफ में परफॉर्म नहीं कर पाता। लेकिन मैं आपसे कहना चाहता हूँ कि दूसरों का काम तो बुराई करना है ही है। अगर मान लीजिए कोई पर्सन रिजल्ट नहीं दे सकते तो वो ये रिजल्ट की बड़ाई तो कर ही नहीं सकते, वो तो बुराई करेंगे। और वैसे भी रट के न तो कोई पास हुआ जा सकता और न ही रैंक आ सकता। इसका रीज़न ये है कि जो एग्जाम्स में क्वेश्चन पेपर आते हैं उसमें जो प्रैक्टिकल क्वेश्चन आते हैं वो कभी ऐसे नहीं होते कि आप उसको रट के पास कर सको, क्योंकि अगर कंसेप्ट बेस्ड क्वेश्चन आते हैं उसमें फिगर चेंज होते हैं, कम से कम फिगर चेंज होते हैं, तो ये बताओ कि फिगर तो रटा नहीं जा सकता। तो ये एक दूसरे लोगों का सेटिस्फेक्शन करने का तरीका है कि चलो हम ये कह के और ये दूसरे स्टूडेंट्स को हम ये बताएं कि साहब ये रटवा के पास कर देते हैं, तो ऐसा कुछ नहीं है। रट के पास नहीं हुआ जा सकता, रट के रैंक नहीं आ सकती और फर्स्ट रैंक तो कभी नहीं आ सकती। उसके लिए एक सिस्टमेटिक तरीके से वर्क करना होता है। हर एग्जाम को पास करने का एक तरीका होता है, उसी तरीके से सी एग्जाम को पास करने का भी एक तरीका है। उसके बहुत सारे सिस्टम्स है, लिखने के अलग अलग स्टाइल्स होती है, स्किल्स होती है, पढ़ने का भी एक तरीका होता है। अगर उसी तरीके से स्टडी करता है स्टूडेंट और एक सिस्टमेटिक तरीके से राइटिंग पैटर्न के बेसिस पे एग्जाम देता है, अपेयर होता है, तो इसका मतलब वो फेल हो ही नहीं सकता। इसका मतलब है कि उसमें तो पास होगा ही होगा। और अब मैं आपको सर्टेन रीजन गिना रहा हूँ जिसकी वजह से मैं केवल रिजल्ट में बिलीव करता हूँ कि रिजल्ट ही क्यों आना चाहिए। इसका देखो सबसे पहला रीजन तो यह है कि स्टूडेंट हमारे पास जो आते हैं वो आते ही रिजल्ट के लिए हैं। कोचिंग्स में स्टूडेंट इसलिए आता है कि वो एग्जाम को पास करे। रही बात प्रैक्टिकल ट्रेनिंग की, प्रैक्टिकल ट्रेनिंग वो सीए फर्म में लेता है। सीए इंस्टीट्यूट ने जो आईसीए का जो सिस्टम बनाया है उसमें दो चीज़ बनाया है, एक तो थ्योरेटिकल एस्पेक्ट और कंसेप्चुअल एस्पेक्ट, और दूसरा है ट्रेनिंग, प्रैक्टिकल ट्रेनिंग। तो जो आईसीए की स्टडी मटेरियल्स है, जो एग्जाम्स है, वो उसकी थ्योरेटिकल नॉलेज और कंसेप्चुअल एस्पेक्ट क्लियर करने के लिए है। और जहां सीए में वो ट्रेनिंग करता है सीए के अंडर में, वहां पे उस कंसेप्चुअल या थ्योरेटिकल नॉलेज को अप्लाई करता है प्रैक्टिकल काम सीखने के लिए। इसलिए दोनों एस्पेक्ट हैं, दोनों को अपने अपने काम पूरे करने पड़ेंगे। तो स्टूडेंट एग्जाम भी क्लियर कर जाएगा, उसको रिकग्निशन भी मिल जाएगा और साथ में काम भी सीख जाएगा, तो परफेक्ट चार्टर्ड अकाउंटेंट बन जाएगा। इसके क्योंकि पहले हमारे पास जो बच्चा आता है वो हमसे पास होने के लिए आता है, इसलिए हम अगर उसको पास करा दें और सीए के पास जाते हैं ट्रेनिंग के लिए तो वो ट्रेनिंग करा दें तो उसका ओवरऑल डेवलपमेंट हो जाएगा और परफेक्ट सीए बन जाएगा। दूसरा रीजन ये है कि सीए में अधिकतर बच्चे जो आते हैं वो मिडिल क्लास फैमिलीज के होते हैं, कुछ हाई क्लास फैमिलीज के भी होते हैं। अब ऐसे पेरेंट्स बहुत अरमानों के साथ हमारे पास यहाँ पे आते हैं, हमारे पूरे इंडिया के बच्चे आते हैं, ऐसा कोई स्टेट नहीं जिसका बच्चा हमारे यहाँ पे नहीं पढ़ रहा हो। अब इतनी दूर से स्टूडेंट्स को भेजते हैं पेरेंट्स बड़े अरमानों से, तो उनके अरमान होते हैं कि बच्चा पहले अटेम्प्ट में सीए क्लियर कर जाए, फिर अच्छी जॉब लग जाए। अब ये अगर कोई मान लीजिए कोई चाहे अच्छी हाई क्लास फैमिली का भी है तो भी वो अपने बच्चे को लेकर परेशान रहते हैं करियर के लिए। तो हमारा ये फ़र्ज़ बनता है कि उसका किसी भी तरीके से हम उसको एग्ज़ाम पास करवाएं। इसके लिए हमें बहुत मेहनत करनी पड़ती है, हमें सिस्टम डेवलप करने पड़ते हैं, बच्चे को गाइड करना पड़ता है टाइम टू टाइम, उसको लिखने का तरीका सिखाना पड़ता है, उसको पढ़ने का तरीका सिखाना पड़ता है, और ये सारे काम करते हैं और उसका इफेक्ट हमें मिल भी रहा है। उसका इफेक्ट है कि पिछले सेवन ईयर्स में वीएसआई ने फोर टाइम तो ऑल इंडिया फर्स्ट रैंक दिया है। अब फर्स्ट रैंक तो फर्स्ट रैंक, और फर्स्ट रैंक की ग्लोरी क्या होती है ये हमारे बच्चे और हम बिल्कुल ढंग से जानते हैं। तीसरा इसका रीजन ये है कि देखो कोचिंग्स का जो मॉडल है वो दो तरीके का मॉडल है, एक तो है रिजल्ट मॉडल, दूसरा है क्लासरूम सेटिस्फेक्शन मॉडल। अब जिन कोचिंग्स का मॉडल क्लासरूम सेटिस्फेक्शन है वो इस चीज़ पे बिलीव करते हैं कि स्टूडेंट क्लास में सेटिस्फाई होना चाहिए, चाहे वो पास हो या नहीं हो। और जो हमारे जैसे इंस्टीट्यूट है जहाँ पे हम रिजल्ट पे ध्यान देते हैं, तो हमारा पर्पज़ होता है कि किसी भी तरीके से स्टूडेंट पास होना चाहिए। और सीए में पास होना या रैंक लाना बहुत मुश्किल काम नहीं है, अगर सिस्टमेटिक वर्क करो, उसका तरीका अगर डेवलप करो तो पास होना और या रैंक लाना बहुत आसान काम है। हाँ, तो इसके सीए कोचिंग्स के नॉर्मली दो मॉडल हैं, एक तो रिजल्ट मॉडल और एक क्लासरूम सेटिस्फेक्शन मॉडल। जो कोचिंग्स क्लासरूम सेटिस्फेक्शन में बिलीव करते हैं वो उनका थीम होता है कि बच्चों को अच्छे तरीके से पढ़ाओ, बच्चा क्लास में सेटिस्फाई होना चाहिए, तो हमारी पॉजिटिव मार्केटिंग होगी और वो ज़्यादा बच्चों को रिकमेंड करेंगे और वो ज़्यादा बच्चे आएंगे। और जैसे हमारे जैसे इंस्टीट्यूट हैं उनका होता है रिजल्ट, कि किसी भी तरीके से रिजल्ट आना चाहिए, इसके लिए हम रिजल्ट के लिए एफर्ट्स करते हैं, उसके लिए सिस्टम डेवलप करते हैं, उनको बच्चों को गाइड करते हैं प्रॉपर, लिखने का तरीका सिखाते हैं, उससे रिजल्ट भी आता है। अब दोनों चीज़ एक साथ नहीं हो सकती। अगर हम सोचेंगे साहब क्लासरूम सेटिस्फेक्शन में हो जाए, रिजल्ट भी आ जाए, दोनों चीज़ पॉसिबल नहीं है, हमने करके देख लिया। अगर क्लासरूम सेटिस्फेक्शन को बढ़ावा देते हैं, रिजल्ट डाउन होता है, रिजल्ट को इंक्रीज करते हैं, क्लासरूम सेटिस्फेक्शन डाउन होता है। तो हमें दोनों में से एक ही चीज़ चूज करनी थी, तो हमने यूएसपी बनाई रिजल्ट को, और उसी का इफेक्ट है कि हमारा रिजल्ट जो आ रहा है वो अनबिलीवेबल रिजल्ट है, रिजल्ट हमारा शानदार आता है। और फिर हमने स्टूडेंट्स की लिमिटेशन बना रखी है, हमने डिसाइड कर रखा है कि हमें कितने स्टूडेंट पढ़ाने हैं। हम इंटरमीडिएट में केवल 360 स्टूडेंट पढ़ाते हैं। सीए फाइनल में जो अभी मैंने ये जो मेरा फर्स्ट बैच था उसमें केवल सेवन स्टूडेंट थे, जिसमें से all India first 17 and forty eight तीन रैंक आई थी। इसके अलावा ये जो मेरा सेकंड बैच था उसमें दो स्टूडेंट थे और उसमें एक रैंक आ गई, 48 रैंक आ गई। इसके अलावा मेरा जो अब मई 19 है उसमें केवल एक स्टूडेंट अपेयर होगा और वो भी नाम क्लियर करेगा हमारा।
उसके बाद में भी जब ये अतुल का रिजल्ट आया, मैंने केवल 40 बच्चे लिए हैं इसके अंदर और 40 स्टूडेंट में से ही मेरे को रिजल्ट निकाल के इंडिया को दिखाना है कि रिजल्ट कैसे आता है। तो ज़्यादा स्टूडेंट पढ़ाकर हम बच्चों का करियर ख़राब नहीं कर सकते। हम लिमिटेड स्टूडेंट लेते हैं, लेकिन लिमिटेड स्टूडेंट से जो रिजल्ट निकाल के देते हैं ना, उससे हमें जो खुशी होती है उसका कोई सीमा नहीं है। क्योंकि जब बच्चों के मुंह पे हम खुशी देखते हैं, पेरेंट्स की खुशी देखते हैं, तो उससे ज़्यादा खुशी हमें मिल ही नहीं सकती। पैसा कमाना लाइफ का एम नहीं हो सकता। हमारा एम है केवल और केवल रिजल्ट में ध्यान देना। जो बच्चा पास होने के लिए आता है वो पास हो कराएं और जो रैंक के लिए आता है उसको रैंक कराएं। और फिर अल्टीमेटली मैं ये कहना चाहूँगा कि बच्चा हमारे पास करियर बनाने के लिए आता है तो हमारा धर्म है कि उसका करियर बना के दें। हम उसे उसके साथ क्लासरूम सेटिस्फेक्शन करके या और कुछ तरीके से समझा कि हम उसके साथ चीट नहीं कर सकते। यही हमारा धर्म है।